भारत समझ।
यूपी में कड़ी सुरक्षा व्यवस्था के बीच आखिरी और सातवें चरण का चुनाव मतदान शुरू हो गया है। पूर्वांचल की नौ जिलों की चौवन सीटों पर सुबह सात बजे से वोटिंग शुरू है। वाराणसी, चंदौली, भदोही, मिर्जापुर, रॉबर्ट्सगंज, गाजीपुर, मऊ, आजमगढ़ और जौनपुर जिलों की कुल चौवन विधानसभा सीटों पर करीब दो करोड़ छः लाख मतदाता 613 उम्मीदवारों के भाग्य का आज फैसला ईवीएम में बंद करने जा रहे हैं। तस्वीरें जौनपुर की दिखा रहे हैं, जहां आखिरी चरण में जौनपुर के मल्हनी से जदयू प्रत्याशी पूर्व सांसद धनंजय सिंह ने मतदान से पहले अपने पैतृक गांव में स्थित मंदिर में जाकर पूजा अर्चना किया है। इसके बाद करीब 9 बजे वह अपने मताधिकार का प्रयोग करने जा रहे हैं। तस्वीरें जौनपुर की हैं, जहां देख सकते हैं किस तरीके से पूर्व सांसद और बाहुबली नेता के रूप में जाने जाने वाले धनंजय सिंह पूजा अर्चना कर रहे हैं। यहां पर वह मंदिर पहुंचकर पूजा अर्चना की है। इसके अलावा जौनपुर के जिलाधिकारी डॉक्टर मनीष कुमार भी बूथों पर पहुंचकर लगातार मतदाताओं से अपील कर रहे हैं कि लोग अपने घरों से बाहर निकलें और अधिक से अधिक मताधिकार का प्रयोग करें, लोकतंत्र की मजबूती में अपनी हिस्सेदारी निभाएं। जौनपुर जिले की सबसे हार्ड सीट पर सबकी निगाहें रहेगी, क्योंकि यहां से बाहुबली पूर्व सांसद धनंजय सिंह जदयू से तो समाजवादी पार्टी से लकी यादव चुनाव मैदान में हैं। दोनों के बीच कड़े मुकाबले के आसार बनते नजर आ रहे हैं। वहीं बात की जाए यदि सोनभद्र जिले की, तो यहां पर भी सुबह से वोटिंग शुरू हो गई है। समाज कल्याण राज्य मंत्री संजीव गौड़ ने अपने पत्नी और बच्चों संग मतदान किया। ओबरा विधानसभा से भाजपा प्रत्याशी हैं संजीव और उन्होंने डाली के बाड़ी मतदान केंद्र में अपने मताधिकार का प्रयोग करते हुए अधिक से अधिक लोगों से अपील किया है कि लोग अपने घरों से बाहर निकलें और अपने अपने मताधिकार का प्रयोग करें, जिससे लोकतंत्र मजबूत हो सके। सोनभद्र में कुल तेरह लाख छियानवे हज़ार सात सौ सोलह मतदाता हैं जो आज अपने मताधिकार का प्रयोग करेंगे। सुरक्षा व्यवस्था के यहां पर कड़े इंतजाम देखने को मिल रहे हैं। बात की जाए यदि विधानसभा वार क्षेत्रों की, तो कई सारे ऐसे पोलिंग बूथ हैं जिन्हें आदर्श पोलिंग बूथ के रूप में बनाया गया है और मतदाताओं से लगातार जिला प्रशासन यह अनुरोध कर रहा है कि लोग अपने घरों से बाहर निकलें और अधिक से अधिक संख्या में मताधिकार का प्रयोग करें। सोनभद्र, जौनपुर के अलावा चंदौली की तस्वीरें भी सामने आई हैं, जहां पर मतदान प्रक्रिया शुरू हो गई है। सुचारू रूप से मतदान यहां पर चल रहा है। इसके अलावा अन्य जिलों की बात की जाए तो मऊ, चंदौली, वाराणसी समेत कई ऐसे जनपद हैं जहां पर वोटिंग प्रक्रिया सुबह नौ बजे से ही शुरू हो गई है। मऊ विधानसभा की सीट दिखाते हैं, यहां पर भी लगातार मतदाता बाहर निकल रहे हैं और अपने मताधिकार का प्रयोग कर रहे हैं। सबसे पहले लोग मताधिकार का प्रयोग करके लोकतंत्र की मजबूती को एक नया आयाम देने की कोशिश कर रहे हैं, जिससे लोकतंत्र की मजबूती बनी रहे।